जय श्री राम प्यारे भक्तों, देखिए परमात्मा की शक्ति का चमत्कार। सच्ची घटना है ये। पिछहत्तर साल की एक विधवा और उसने अपना संदेश परमात्मा तक पहुंचाया और परमात्मा ने उसके जीवन में खुशहाली भर दी, यानी उसका विवाह करवा दिया दोबारा। सच्ची घटना है बिल्कुल जो आज हम आपको बता रहे हैं। वो औरत स्वयं बता, उस औरत ने स्वयं बताया है, वो उन्होंने कहा, मैं पिछहत्तर साल की विधवा हूँ, मेरे बच्चे बड़े होने के बाद बाहर चले गए थे, मैं अकेली रह रही थी और सोशल सिक्योरिटी तथा थोड़ी सी पेंशन पर गुजारा कर रही थी। मेरा जीवन बहुत ही सोना और निराशाजनक था। फिर मुझे अवचेतन मन की शक्तियों पर भरोसा हुआ, यानी परमात्मा की शक्तियों पर भरोसा हुआ। इन शक्तियों के बारे में कहीं से पढ़ के सुन के जान लिया था कि परमात्मा की शक्ति हमारे अंदर विद्यमान है, उसी को अवचेतन मन कहा जाता है, उसी को अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है। तो मैंने प्रतिदिन उस शक्ति को संदेश पहुंचाना शुरू किया, रात को सोने से पहले, और मैं दिन में भी कई बार उस संदेश को दोहराने लगी। मैंने ऐसे संदेश दोहराया, मैं बार-बार पूरी भावना से दोहराने लगी। मैंने कहा, कोई मुझे चाहता है, कोई मुझसे प्यार करता है, मैं शादीशुदा हूँ और मेरा पति दयालु, प्रेमपूर्ण तथा आध्यात्मिक मानसिकता वाला है। मैं सुरक्षित और सुखी हूँ। ये सकारात्मक संदेश वो बार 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 परमात्मा तक पहुंचाने लगी। आगे उन्होंने कहा कि लगभग दो हफ्ते तक हर दिन यह बात कई बार दोहराती रही। एक दिन नुक्कड़ वाली दुकान, दवाई की दुकान पर एक रिटायर्ड फार्मासिस्ट से मेरी मुलाकात हुई। वे दयालु, समझदार और बहुत धार्मिक थे। वे मेरी प्रार्थना का आदर्श जवाब थे। एक हफ्ते के भीतर ही उन्होंने मेरे सामने शादी का प्रस्ताव रख दिया। मैं जानती हूँ ये मेरे अवचेतन मन यानी परमात्मा की शक्ति के कारण हुआ है। उनकी बुद्धिमत्ता ही हम दोनों को इतने करीब लाई। मैंने पाया कि खजाना मेरे भीतर था। मेरी प्रार्थना उसको सच्ची लगी और उसकी सकारात्मकता उसके अवचेतन मन में उतर गई, जो रचनात्मक साधन है। जिस पल उसने दृढ़ता से यह तस्वीर देखी, उसके अवचेतन मन ने आकर्षण के नियम द्वारा जवाब खोज लिया। बुद्धिमानी और समझदारी से भरा अवचेतन मन उसे और उसके नए पति को एक साथ ले आया। तो प्यारे भक्तों, आप किसी भी समस्या का समाधान चाहते हो तो परमात्मा तक, अवचेतन मन तक उस बात को बस पहुंचा दीजिए, निश्चित ही आपकी वो बात पूरी होगी। बाकी प्यारे भक्तों, अर्जी हमारी है और मर्जी आपकी है। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम प्यारे भक्तों।